दोस्तों, ज़िंदगी में हम सब अमीर बनना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे पास इतना सारा पैसा हो जिससे हम जो है एक अच्छी लाइफ बिता सके, आ, हम जो चाहे उसे खरीद सके एंड एवरीथिंग। सो ये अगर आप सोचते हो ये गलत नहीं है, लेकिन अगर आप सोचते हो कि आप कोई शॉर्टकट से अमीर हो जाओगे तो यहाँ पे आप गलती कर बैठते हो। एंड आपकी इसी गलती का जो है कुछ फर्जी लोग फ़ायदा उठाने के लिए मार्केट में तरह तरह के Ponzi schemes लेकर के आते हैं, ठीक है। अब इस चैनल पे मैंने बहुत से Ponzi schemes को एक्सपोज किया है एंड आज एक ऐसा ही एक fake app आपके सामने मैं लेकर के आया हूं जो आपको अनरियलिस्टिक रिटर्न देने का दावा करता है, ठीक है। एंड ये जो ऐप है ना ये रजिस्टर्ड है India में, ना ये RBI के अंडर रेगुलेटेड है, ना SEBI के अंडर में, ठीक है। तो ये सारा चीज़ मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले जानते हैं ऐप का नाम क्या है, है ना। ऐप का नाम है building services, ठीक है। एंड ये ऐप कहाँ मिलेगा? ये ऐप आपको मिल जाएगा google play store पे, ठीक है। अभी मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊंगा ऐप कहाँ पे, play store पे किस तरीके से है एंड एवरीथिंग। बट सबसे पहले समझते हैं कि इसके बारे में मुझे कैसे पता चला। अब दोस्तों, इसका आज के डेट में लोगों को एसएमएस आ रहा है, है ना। तो आपको एसएमएस आ सकता है इसका कि आप घर बैठे work from home you can earn money, you can double your income, good investment scheme. तो इस तरीके से जो है आपको एसएमएस आ सकता है, पहला चीज। सेकंड थिंग, आपको इस तरीके का आपको जो है ऐड दिख सकता है, जैसा आप यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हो, ये जो इमेज है जिसमें लिखा है deposit rupees five hundred, period fifteen days, invest, ठीक है। तो यूट्यूब में अगर आप वीडियो स्क्रॉल कर रहे हो तो वीडियो के बीच में जो ऐड आता है तो वहाँ पे आप ये ऐड देख सकते हो। ये सिमिलर वाला ऐड आपको इंस्टाग्राम में एंड आपको फेसबुक पे भी मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली सोशल मीडिया के थ्रू ये लोग जो है अपना जो ये फ्रॉड स्कीम है इसके बारे में लोगों को बता रहे हैं and at some point of time आपको इसका एसएमएस भी आ सकता है, ठीक है। उसमें आपको एक लिंक मिलेगा to download the app and जब आप उस लिंक को क्लिक करोगे तब आप जो है इस ऐप पे आ जाओगे। इस ऐप का नाम जैसा आप देख सकते हो, this is building services, Google Play Store पे है। इसमें कई सारे स्क्रीनशॉट्स है, ठीक है। लेकिन मैं देखिए मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा कि आप इस ऐप को इंस्टॉल करो या इसमें लॉगिन करो एंड एवरीथिंग, because ये फर्जी लोग हैं। एंड यहाँ पे अगर आप अपना नाम भी डालोगे तो आपका नाम ही कॉम्प्रोमाइज़ हो गया, कल को उठ के आप identity theft के शिकार हो सकते हो, ठीक है। तो किस भरोसे आप अपना डेटा यहाँ पे ये करोगे? तो मैं तो आपको बिल्कुल रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप किसी लिंक में क्लिक करो, ऐप को डाउनलोड करो एंड रजिस्टर करो, ठीक है। यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ ये आपके सेफ्टी के लिए मैं आपको दे रहा हूँ, ताकि आपको पता चले बिना इस ऐप के शिकार बने या बिना इस ऐप को डाउनलोड किए या बिना इस ऐप में जो है कोई भी अकाउंट क्रिएट किए। क्योंकि अगर आप अकाउंट क्रिएट करोगे आपका डेटा फर्जी लोगों के पास चला जाएगा, फिर तरह तरह के कॉल मैसेज आ सकता है, परेशान हो जाओगे आप, है ना। एंड क्या भरोसा आपका डेटा शायद डार्क वेब में बिक भी जाए, ऐसा होता है, पहले भी हो चुका है, है ना।
तो अब इस ऐप में अगर आप आओगे एंड जो सेकंड स्क्रीनशॉट है, ठीक है, ये पहला स्क्रीनशॉट है, ठीक है, एंड ये सेकंड है, ये जो सेकंड स्क्रीनशॉट है इसमें अगर आप क्लिक करोगे तो इनका जो इन्वेस्टमेंट का स्कीम है ये इन्होंने दिखा रखा है। इनका कहना है कि अगर आप सौ रुपये इन्वेस्ट करोगे तो आप एक सौ अट्ठाईस रुपये कमाओगे, मतलब अट्ठाईस रुपये का प्रॉफिट एक दिन में। तो बेसिकली क्या होता है कि ये दावा करते हैं कि आप एक दिन में 28 परसेंट रिटर्न कमाओगे, मतलब अगर आप सौ रुपये डालोगे तो एक सौ अट्ठाईस रुपये मिल जाएगा, ठीक है। तो एक बार कैलकुलेटर लगा लेते हैं, ठीक है, कैलकुलेटर लगा के देखते हैं कि अगर आपको इतना रिटर्न अगर मिलता है तो आप कितने अमीर हो जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डेली अगर 28 परसेंट मिल रहा है, अगर आप 30 दिन का चेक करोगे आपको महीने का 840 परसेंट का रिटर्न मिल जाएगा, ठीक है। और अगर मैं साल का चेक करूं तो ये होता है दस हजार अस्सी परसेंट, मतलब अगर आपने इनके यहां सौ रुपये एक साल के लिए रखा तो आप कमाओगे unit ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, मतलब सौ रुपये अगर आप यहां पे इन्वेस्ट करोगे तो एक साल में वो सौ रुपये आपका हो जाएगा दस लाख आठ हजार। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, आपके सामने मैंने कैलकुलेटर पे कैलकुलेट किया है, नंबर आपके सामने है। एंड ये जो आपका ग्रोथ है ये इनके ऐप में इन्होंने प्रॉमिस किया है कि सौ रुपये इन्वेस्ट करो तो एक दिन में अट्ठाईस परसेंट है। अगर आप एक साल पैसा रखोगे तो सौ रुपया एक साल के अंदर अंदर बन जाएगा दस लाख आठ हजार। अगर ऐसा होने लगता तो गवर्नमेंट क्या हमसे इनकम टैक्स एंड ये जीएसटी ये सारा चीज लेती, गवर्नमेंट खुद यहाँ पे इन्वेस्ट करती, करके बहुत ज्यादा पैसा कमा लेते एंड उस पैसे से हॉस्पिटल बनाना, रोड्स बनता, स्कूल बनता, है ना। उसके बाद जो पब्लिक एम्यूनिटीज है वो सारा चीज बनता, जितने भी बसेस चल रही है गवर्नमेंट की वो सारा नया होके आपको जो है पूरा एसी बसेस मिलती है ना। तो गवर्नमेंट क्या नहीं कर सकता था, तो आप, आप, आप सोच सकते हो, right, like this is not true, ऐसा हो ही नहीं सकता, है ना। एक सौ रुपए अगर आप एक साल के लिए इन्वेस्ट करोगे अट्ठाईस परसेंट इंटरेस्ट हर दिन के हिसाब से, so this becomes ten lakhs eight thousand. और अगर इनके पास, चलो ठीक है गवर्नमेंट वाला स्कीम भूल जाते, अगर इनके पास इतना सारा मतलब पैसा कमाने का अगर मतलब इतना बढ़िया स्कीम है, ठीक है, तो ये हमें क्यों बता रहे हैं? Why would they tell this to us? कोई भी कंपनी क्या कस्टमर के लिए काम करता है या अपने प्रॉफिट के लिए काम करता है? मतलब ये सोचते हैं कि सामने वाला तो टोटल बेवकूफ है, हम यहाँ पे पैसे का लालच देंगे एंड लोग जो है रातों रात अपना पैसा डबल करने के लिए यहाँ पे पैसा डालेंगे एंड हम उनके पैसे लेके भाग जाएंगे। This is good clean cheating, it is a good clean Ponzi scheme, ठीक है।
अब कंपनी के वैलिडेशन की बात करते हैं, ठीक है। वैलिडेशन मतलब कंपनी का क्या बैकग्राउंड है, क्या है क्या नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों ये कंपनी जो है India में रजिस्टर्ड है ही नहीं, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का वेबसाइट है, गवर्नमेंट का वेबसाइट है, उसमें India में सारे जितने भी कंपनीज रजिस्टर्ड है अंडर रजिस्टर ऑफ कंपनीज, तो उसमें आपको उसका डेटा मिल जाएगा। तो आप क्या कर सकते हो कि उसमें जाकर के ये कंपनी के बारे में सर्च कर सकते हो, आपको कोई डेटा नहीं मिलेगा, ठीक है। अब पहला स्टेज हो गया। पहले स्टेज में हमने चेक किया कि कंपनी India में रजिस्टर्ड है या नहीं है। तो कंपनी अगर India में रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है, तो ये कंपनी RBI से भी रजिस्टर्ड नहीं होगा। ये कंपनी अगर रजिस्टर्ड नहीं है पहले स्टेज में तो डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है। अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो RBI में कैसे रजिस्टर करेगा वो? और यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन कर रहा है, है ना, बैंकिंग टाइप का काम है इनका, इन्वेस्टमेंट लेना एंड एवरीथिंग, तो उसके लिए फिर SEBI का भी आपको ये चाहिए, रजिस्ट्रेशन एंड एफिलिएशन चाहिए। तो अगर RBI में ही रजिस्टर्ड नहीं है तो SEBI का तो यहाँ पे कोई मतलब रोल ही नहीं बनता, SEBI तो कोई पिक्चर में ही नहीं दिख रहा है ना। तो आप समझ सकते हो ये, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ऐसा नहीं है कि मतलब अ, मैं बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा आदमी हूँ इसीलिए मैं ये सारा चीज़ समझता हूँ एंड आप कम पढ़े लिखे हो इसीलिए आपको ये सारा चीज़ समझ में नहीं, it is not a very difficult thing to understand. कोई भी कंपनी अगर India में काम कर रहा है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट ले रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है it has to be registered as a company. India में वो रजिस्टर्ड होना चाहिए। सेकेंड थिंग इज, अगर कंपनी रजिस्टर्ड है तो कंपनी रजिस्ट्रेशन के डॉक्यूमेंट्स होंगे तभी ना उस डॉक्यूमेंट को यूज करके वो RBI में रजिस्टर होगा। एंड RBI में जब रजिस्टर होगा उसके बाद फिर वो SEBI के साथ ये करेगा, एफिलिएट होगा, SEBI के अंडर पे रेगुलेटेड होगा, है ना। तो ये सारा चीज़ नहीं है। तो this is a good clean Ponzi scheme. अब ये काम कैसे करेगा ये मैं आपको बताता हूँ। हो सकता है कि अगर आपने इसमें अकाउंट अभी क्रिएट कर लिया, हो सकता है आपको रिटर्न आ भी रहा होगा। तो ये जो Ponzi scheme होता है ये काम ऐसे करता है, मान के चलो कि मुझे इसके बारे में पता चला, मैंने पैसा इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद फिर आपको पता चला, आपने भी पैसा इन्वेस्ट कर दिया, तो मेरे से लिया हुआ पैसे का कुछ हिस्सा आपको दे दिया और आपसे कहा कि ये आपका प्रॉफिट। लेकिन एक्चुअल में इस पैसे को इन्होंने किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करके ग्रो नहीं किया, मतलब ये पैसा इधर से उधर इधर से उधर रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। और ये पैसा रोटेट तब तक होता रहेगा जब तक सिस्टम में नया इन्वेस्टमेंट आते रहेगा। एंड जिस दिन सिस्टम में नया इन्वेस्टमेंट आना बंद हो जाएगा, या जिस दिन इनको लगेगा कि नहीं यार हमारे पास सफिशिएंट पैसा आ चुका है, अब एक काम करते हैं प्ले स्टोर से ऐप डिलीट कर देते हैं, हो गया, भाड़ में जाए यूजर, फिर मार्केट से भाग जाएंगे। powerbank app आया था, कुछ एल्जा एनर्जी नाम से एक ऐप आया था इन्वेस्टमेंट का, फाइव प्लस ऐप आया था, ठीक है, फिर गैलन नाम से एक आया था, फिर सी डी आर कैम, ठीक है, तो ये सारे नाम से ऐप्स आ चुके हैं। एंड वो आए, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में लोगों को रिटर्न भी दिया एंड फिर बाद में लोगों के पैसे लेके भाग गए, है ना। एंड ये सारा चीज़ जो मैं आपको कह रहा हूँ, these are good clean examples जो हमारे सामने है, एंड ये सारा चीज़ हो चुका है। तो आपसे मैं एक ही चीज़ रेकमेंड करूंगा कि पैसा अगर आपको कमाना है, अगर आपको पैसा ग्रो करना है, तो दो जेन्युइन तरीके हैं। पहला चीज़, आप पहले खुद में कोई स्किल डेवलप कीजिए, कोई काबिलियत बनाइए अपने में, जिससे आप पीपल, बिजनेस एंड सोसाइटी के लिए कुछ वैल्यू क्रिएट कर सको। एंड जब आप ये कर सकते हो तब लोग आपको पैसा भी देंगे, लोग आपको रिस्पेक्ट भी करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे मैं, I am a software engineer by profession, I am a data scientist, I am an information security researcher and a business consultant. मैं मेरे क्लाइंट्स को वैल्यू देता हूँ, उनके लिए मैं वैल्यू क्रिएट करता हूँ, एंड फॉर दैट वो मुझे पैसा देते हैं एंड वो मुझे रिस्पेक्ट भी करते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि you become a software engineer, आप कुछ भी कर सकते हो, है ना। मान के चलो कि अगर आपको आ, कोई भी स्किल, आप टीचर बन सकते हो, आप आर्किटेक्ट बन सकते हो, आप फैशन डिजाइनिंग कर सकते हो, आप कुछ भी कर सकते हो। There are so many ways, so many things कि जो आप ये कर सकते हो। एंड आप एक यूट्यूब चैनल भी कर सकते हो आप, सी, बिकॉज मेरा जो चैनल है, this is a monetize channel and on views of people and everything I make money, है ना। तो अगर आप कुछ मतलब बहुत हाईफाई कुछ नहीं करना चाहते हो, स्टिल अगर आप में थोड़ी भी क्रिएटिविटी है तो आप उस चीज़ को दुनिया के सामने रख सकते हो थ्रू अ यूट्यूब चैनल, है ना। जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, you get paid for this. ये तरीका है पैसा कमाने का। These are genuine ways of making money. या फिर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, शेयर मार्केट है, एस आई पीज है, म्यूचुअल फंड्स है, बैंक में फिक्स डिपॉजिट है, एल आई सी में पॉलिसीज है, है ना, उसके बाद फिक्स डिपॉजिट्स है बैंक में, तो कितना कुछ, कितना गवर्नमेंट बॉन्ड्स है, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स है, है ना, कितना कुछ है पैसा इन्वेस्ट करके पैसा ग्रो करने का, है ना। तो these are the ways, these are the genuine ways how you can make money. कोई ऐप अगर आपको कहता है कि पैसा डालो 21 दिन में पैसा डबल, वो हेरा फेरी पिक्चर आया था, फिर हेरा फेरी आई थिंक, उसमें 21 दिन में पैसा डबल करने का बोल रहे थे, भाग गए ना पैसा लेके। अरे यार ये सब चीज सालों पहले पिक्चर में दिखा चुके, अब तो यार अपना विजन चेंज करो। मैं जानता हूँ आपका पैसा है, this is up to you, आपको जो करना है नहीं करना है, दिस इज अप टू, मैं कोई, मैं, मेरे को कोई अधिकार नहीं है आपको बोलने का, लेकिन मैं ना आप सबको मेरे, मेरा भाई बहन जैसा मानता हूँ, ठीक है। You are all my brothers and sisters. And मेरा ये मानना है कि अगर मेरे एडवाइस से, अगर मेरे इन्फ्लुएंस से, अगर आप कोई गलत काम या कोई गलत जगह अपना पैसा इन्वेस्ट करके फंसने से अगर बच सकते हो ना, तो मेरे लिए this is the most rewarding and fulfilling thing. And इसीलिए जो है जब भी मेरे को ऐसा कोई फ्रॉड ऐप या कोई फ्रॉड वेबसाइट के बारे में पता चलता है ना, मैं सबसे पहले आप सबके पास आता हूँ, I create a video and मैं अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ कि यार आपको पता तो चले कि हाँ क्या रिस्क है, ठीक है। तो इन कंक्लूजन यही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये जो building services app है ये एक Ponzi scheme है, फेक है, पैसा इन्वेस्ट मत कीजिए। एंड लीगल पार्ट मैंने आपको बताया नहीं, वो भी थोड़ा बता देता हूँ कि Ponzi scheme इलीगल होता है एंड इलीगल काम से कमाया हुआ जो भी पैसा होता है उसको भी जो है इलीगल माना जाता है। तो अगर आप Ponzi scheme में पैसा इन्वेस्ट करोगे एंड अगर आपको स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कुछ रिटर्न्स अगर आपको इन्वेस्टमेंट पे मिलता भी है, तो आपने जो है एक क्राइम से कमाया हुआ पैसे को रिसीव किया है, तो आप भी जो है इक्वली उस क्राइम में हकदार बन जाओगे। तो मैं आपको यही कहूँगा यार, मतलब छोड़ दो यार, मत करो ये सब। पैसा अगर आपको ग्रो करना है, मैंने आपको बताया, या तो आप अपने में स्किल डेवलप कर लो, या ऐसे बहुत से जेन्युइन investment ऑप्शंस है उसको ट्राई कर सकते हो। लेकिन ये सब मतलब क्राइम वाले काम एंड ये सारा चीज़ करके जो है पैसा ग्रो करने के ये मत करो, पैसे के लालच में मत पड़ो यार, क्योंकि लालच में अच्छे अच्छे डूबे हैं। आज अगर आपके पास पैसा है दैट मीन्स आप एक बेहतर ज़िंदगी जी सकते हो। अपने लालच के चक्कर में उस पैसे को मत डुबाओ एंड जाने अनजाने में किसी गलत किसी क्राइम में जो है इन्वॉल्व मत हो जाओ, है ना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगा। एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को सबके साथ हर जगह पे शेयर कर दीजिए ताकि सबको इसके बारे में पता चले। एंड uh, मेरा ये मानना है कि अगर सबको पता चल जाएगा तो कोई यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट नहीं करेगा, तब हम सब जीत जाएंगे एंड ये जो क्रिमिनल्स है वो हार जाएगा, है ना। वीडियो अच्छा लगा तो please give it a like. Channel पे अगर आप नए हो so please subscribe the channel and yeah that will be all for now. I will see you in the next one. So तब तक के लिए stay safe, take care, bye bye.